अबी हाली में अखिलेश यादव जी ने बोला है कि वो इंडिया अलाइंस से सीट्स ले नहीं रहे हैं उनको सीट्स दे रहे हैं आप सुल्तानपुर से आते हैं आपका गड़ है लेकिन उस गड़ में बीजेपी का दबदबा है उसी को हटाने के लिए आप कॉंग्रेस और स दबदबा है इसलिए दो बार से प्रधान मंतरी हैं मोदी जी तीन सो से ज्यादा सीटे वो जीत के आएं देश में इसको को इनकार नहीं कर सकता उत्तर प्रदेश में बहुत अच्छी खासी संख्या में उनको 2014 और 2019 दोनों में सीट मिली लेकिन जब आप मिलकर लड़ेंग या रास्टी लोगदल का पस्चिम उत्रपदेश में जो प्रभाव है तो एक अच्छी तस्वीर आपको 2024 में देखने को मिलेगी और लोग आप उबे हुए हैं जो क्रेज जो जो लगाओ जो जुडाओ भारती जनता पार्टी और मोदी जी के प्रतिता लोगों के मन में व आपक्तूबर के महीने तक फाइनल होना है तो उसको बैठके सारे लोग तैय करेंगे तो अगर किसी इस पार्टी को भी अब जैसे इन्होंने अर्टीस दलों को अपने साथ लिया तो मुझसे लोग कह रहे थे कि साब ये आपने 26 लिया इन्होंने अर्टीस लिया तो हमने क उसमें से 26 ऐसे हैं जिनके पास सांसद विराय कोई नहीं है फिर भी है गडबंदन में तो कैसे कैसे दलों को लिया हम तुम कहां कैसे लेकिन वेकिन मेकिन कामा फूल स्टाप सबको अपने साथ ले लिया आप तो राश्टीय पार्टीस राजनीतिक दलों का ये जो गडबं नहीं रखा है ये नए अडानी के डीलर्स तैयार किया जा रहे हैं जो पूरे देश के संसाधन को आकास से लेके पाताल तक एक व्यक्ति के नाम करना चाहते हैं आप तो राश्टीय पार्टी हैं कितनी सीट लेने की तमनना है आपकी देखे ये कोई कैमरे पर बोलना चैनल पर बोलना ठीक नहीं है जब एक गडबंदन में आप हैं और उसमें सारे दल के लोग और उसके नेता बैठेंगे तो वो तैंक करेंगे कौन पार्टी कहां तो खुब सूर्ती है ना कि आपनी पसंद बताईए तो बताएंगे ना जिस फोरम पर बताना है जिस मंच पर बताना है वहां बताएंगे तो बाहर बताने से भी बाद होता है कोई फाइदा नहीं हुसका